Jai Hind साथियों, नमस्कार। मैं गणित विषय गुरुकुल से Ajay Soni स्वागत करता हूं आप सभी का। आज के लेक्चर में हम लोग एक प्रश्न को लेंगे। मैं यहाँ पे दो प्रश्न लेने वाला था, लेकिन आज मैं एक प्रश्न लूंगा, लेकिन दो प्रश्न आप लोगों को होमवर्क में दूंगा। पहला लेक्चर Exact Method के ऊपर का पहला लेक्चर देखेंगे आप, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। दूसरा लेक्चर देखेंगे इसके पहले का, और यह तीसरा लेक्चर। तो तीनों लेक्चर देखने के बाद आपको Exact Method के अनुसार इस प्रकार के जो Simultaneous differential equation का फॉर्म होता है, इसे सॉल्व करने का तरीका समझ में आ जाएगा। Dx upon p के बराबर dy upon q के बराबर dz upon r को सॉल्व करने का ये तरीका जो है Exact Method आपको समझ में आ जाएगा। और भी प्रश्न मैं लूंगा बहुत सारे, मैं कोशिश करूंगा कि हर एक मेथड के ऊपर 10 से 15 एग्जाम्पल्स जरूर लूं। 10 10 15 15 एग्जाम्पल लेने के बाद आपको समझ में आएगा कि कितने प्रकार के अरेंजमेंट से हम लोग इस प्रकार के एग्जाम्पल्स को सॉल्व कर सकते हैं। प्रश्न आपके सामने है, find the integral curve. Integral curve का मतलब होता है सोल्यूशन। कभी कभी इस प्रकार के प्रश्न जैसे पिछले वीडियो में या इसके पहले जो वीडियोस है, जो भी लेक्चर मैंने लिए है, वहाँ पे मैंने बताया है कि क्वेश्चन कुछ इस तरीके से लिखा था, find the solution of the equation, solve the equation, इस तरीके से लिखा हुआ था। यहाँ पे इंटीग्रल कर्व्स लाना है। इंटीग्रल कर्व्स का मतलब क्या है, आपको सोल्यूशन लेकर आना है। सबसे पहले सोल्यूशन में क्या करेंगे, जो गिवन differential equation दिया रहता है आपको सब सबसे पहले वो लिखना चाहिए। The given differential equation is, जो भी आपको दिया है वो आप लोग लिख लेंगे, मैं यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसे सॉल्व करूंगा। Take first and second ratio, पहला और दूसरा रेशियो मैं ले रहा हूं यहाँ पे। तो यहाँ पे मिल रहा है मुझे dx अपॉन में one plus y equals to dy upon one plus x. Cross multiply कर दीजिए, one plus x into d x के बराबर one plus y into d y. Exact differential equation है, इसका डेरिवेटिव उसके साथ ही प्रेजेंट है। वन का होता है जीरो, एक्स का डी एक्स, वन का डेरिवेटिव होता है जीरो, वाई का डी वाई। इन टर्म्स का डेरिवेटिव उन्हीं के साथ प्रेजेंट है। तो जब इस तरीके से कंडीशन आती है तो उस चीज का इंटीग्रेशन क्या होता है, मान के चलो यहाँ पे कोई फंक्शन है और उसका डेरिवेटिव उसके साथ प्रेजेंट है, तो आंसर क्या हो जाता है आपका, f का power n of x divide by n. तो इसे मैं थोड़ा सा इक्वल टू के इधर लेके आऊँ तो मिलेगा one plus x d x minus one plus y d y equals to zero. On integrating, जैसे आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे, इंटीग्रेशन करने पे आपको क्या मिलेगा, integration one plus x d x minus integration में one plus y d y equal to zero. इसका इसका डेरिवेटिव इसके साथ ही प्रेजेंट है, इसलिए इसका आंसर हो गया वन प्लस एक्स का स्क्वायर बाय टू। इस प्रॉपर्टी के अनुसार जो कि आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ी है, तो मैंने कहा डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन, पिछले लेक्चर में भी मैंने ये शब्द बोले हैं कि डेरिवेटिव इंटीग्रेशन तो हलवा है, ग्यारहवीं बारहवीं में आपने किया है, वो तो आना ही चाहिए, ठीक है। फॉर्मूले आने चाहिए, ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले, सारी चीजें आपको आनी ही चाहिए। माइनस वन प्लस वाई का square by two equal to any constant c.
और कई बार क्या होता है ना विद्यार्थियों कि छोटी छोटी चीजों में गलतियां हो जाती है, ठीक है। झगड़े कभी कभी बड़ी बातों पे नहीं होते, ठीक है। झगड़े की जो वजह होती है ना, छोटी छोटी बातों पे हमारे झगड़े होते हैं। तो छोटे छोटे फार्मूले, छोटी छोटी चीजें जो दिमाग में नहीं आती, कभी कभी हम अटक जाते हैं। तो सभी के साथ होता है, एक प्रोफेसर के साथ, मेरे जैसे टीचर के साथ, क्या ना इंडिया में जितने भी टीचर्स हैं सभी के साथ वही होता है, ठीक है। तो छोटी छोटी चीजें, फार्मूले हैं, उसको कंठस्थ कर लेंगे, अच्छे से याद कर लेंगे तो आपके ध्यान में हमेशा रहेगा। मैं बाद में बहुत सारी ट्रिक्स आप लोगों को कुछ लेक्चर्स में जरूर बताऊंगा कि कैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूलेस को लर्न किया जाए, ठीक है। फिलहाल हम लोग यहाँ पे ध्यान देते हैं। तो ये हो जाएगा टू कॉमन निकल के सी के पास भेजेंगे तो वन प्लस एक्स का square minus one plus y का square equal to two constant, two in two constant, two into constant is another constant which name is c one, जिसका नाम दे देते हम लोग सी वन। तो ये पहला कर्व आ गया हमारे पास, पहला सोल्यूशन आ गया। अब दूसरा एक और लेकर आना है, दूसरा कैसे लेकर आएंगे, इसे हम लोग मिटा देते हैं। तो मान के चलो मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से रेशियो बना रहा हूँ, इस तरीके से रेशियो मैं फॉर्म कर रहा हूँ। मान के चलो dx और dy का मैं माइनस कर सकता हूँ, dx माइनस dy किया, one plus x minus, sorry यहाँ पे one plus y minus one plus x equals to dz upon z. तो वन माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, क्या बच रहा है dx minus dy, y minus में x upon dz upon z। Y minus x को आप कैसे लिखेंगे, dx minus dy ऊपर है तो इसको लिखेंगे माइनस में x minus y equal to dz upon z। इस माइनस क्वांटिटी को आप यहाँ <coughs> सॉरी माइनस क्वांटिटी को आप यहाँ भेज दीजिए तो प्लस हो जाएगा dx minus dy divided by x minus y plus dz upon z equals to zero. थोड़ा सा ठंडी का मौसम चल रहा है तो सर्दी खांसी सी है तो खराश है गले में। इंटीग्रेबल कंडीशन है, इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है, इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है, इंटीग्रेशन कर लीजिए, एग्जैक्ट differential equation मिल गया। एग्जैक्ट differential equation का मतलब है ऐसा differential equation मिल गया जिसका इंटीग्रेबल कंडीशन मिल गई, जिसका इंटीग्रेशन अप्लाई करके आंसर लाया जा सकता है तुरंत में। तो on integrating, on integrating we get, जैसे हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे we get क्या मिलेगा हमको, जैसे हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है यानी लॉग ऑफ नीचे का डिनोमिनेटर x minus Y, ये प्लस यहाँ पे प्लस आएगा, इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है यानी log of z equal to any constant log of c two, plus होने के कारण ये तो इंटू हो जाएगा log of x minus y into z equal to log of c two. इसको हम इस तरीके से लिखेंगे भाई x minus y into z equal to c two.
तो इस प्रकार से देखें तो आपका यह पहला एक इंटीग्रेशन सॉल्यूशन था हमारे पास, और एक ये हमारा इंटीग्रेबल सॉल्यूशन यानी इंटीग्रेबल कंडीशन के अनुसार इंटीग्रल कर्व्स आ गए। तो ये इस तरीके से आपको कम से कम इस प्रकार के एग्जाम्पल में दो इंटीग्रल कर्व्स लेकर आने होते हैं, तो जो कि हमारे पास आ गए। तो उम्मीद करता हूँ कि यह लेक्चर का ये वाला जो एग्जाम्पल है छोटा सा, वो आपको समझ में आया होगा। यदि समझ में आया तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में, लेक्चर को रिकॉर्ड करने में मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है, और उसमें भी अगर आप लोगों का अच्छा प्रतिसाद मिल रहा है, यदि विद्यार्थी उसे देख रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर कर रहे हैं, तो हम लोगों को यूट्यूब में स्टूडियो में दिखता रहता है, पता चलता है कि कितने लाइक हो गए, कितने सब्सक्राइबर हो गए, कितने बच्चों ने यानी कि कितने लोगों ने उसे देख लिया। तो हमारी भी एक आशा रहती है कि हम जब मेहनत करें तो कहीं ना कहीं विद्यार्थियों तक वो चीज़ पहुंचनी चाहिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। मैं यहाँ पे दो एग्जाम्पल यहाँ पे आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ। यदि दो यदि दो एग्जाम्पल आपको आ गए तो आप कमेंट में उसका आंसर जरूर लिखिएगा। फिलहाल मैं यहाँ पे दो क्वेश्चन लिख के दे रहा हूँ आपको, प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। ठीक, पहला प्रश्न यहाँ पे, पहला प्रश्न मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, इसे मैं थोड़ा सा मिटा ही देता हूँ ना, क्योंकि ये तो हमारे समझ में आ गया है, आपके समझ में आ गया है, मिटा देता हूँ मैं इसे। ठीक है, एक प्रश्न मैं यहाँ पे लिखूंगा, क्वेश्चन उसी प्रकार से फाइंड करना है आपको। क्या फाइंड करना है? इंटीग्रल कर्व्स। इंटीग्रल कर्व्स आपको फाइंड करना है। प्रश्न है dx upon x square के बराबर dy upon y square के बराबर dz upon z x plus y। इसका मुझे आंसर जरूर कमेंट में करके, इसको सॉल्व करके कमेंट में जरूर भेजिएगा इसका आंसर। दूसरा प्रश्न है dx upon two x z के बराबर dy upon two y z के बराबर dz upon z square minus x square minus y square. तो ये दोनों प्रश्न आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, दोनों प्रश्नों को मैं स्टार करना चाहूंगा, और ये प्रश्न मैंने उन्हीं के आधार पे दिए हैं जो कि मैंने अभी तक पढ़ाए हैं। तो तीनों लेक्चर में method two by exact method heading आपको दिख जाएगी, ठीक है, जैसे कि आप प्लेलिस्ट में आएंगे तो बाय Exact Method के अनुसार ये हमारा तीसरा वीडियो है। तो यदि आप ये तीसरा लेक्चर देख रहे हैं तो पहला लेक्चर, दूसरा लेक्चर और तीसरा जरूर देखिए, यानी कि तीसरा तो आप देख ही रहे हैं, चल ही रहा है। तीनों लेक्चर आप देखने के बाद आप इस तरीके के छोटे-मोटे एग्जाम्पल्स को सॉल्व करना बहुत आसानी से सीख जाएंगे और आपको आ ही जाएगा कि किस तरीके से सॉल्व किया जाए। अगले लेक्चर में मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम साथियों। धन्यवाद आप सभी का।